स्वागत है दोस्तों आपका हमारी इस, इस क्लास में। आज ये हिस्ट्री का पंद्रहवां लेक्चर है। अभी इसके पहले हम लोगों ने पढ़ा अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह। उसमें हमने जाना इसका स्वरूप क्या है, कौन सी पुस्तकें हैं, कैसे किसके बारे में किसने क्या स्टेटमेंट दिया, क्या प्रमुख कारण थे, इनको हमने डिस्कस किया है। आपने अगर उनको एक बार नहीं देखा है तो जाके देख लीजिए, और अगर नहीं देखना चाहते हैं तो इसको देख लीजिए, ये भी आपके एग्ज़ाम के काम का है। लेकिन जब तक आप पूरा नहीं देखेंगे आपके क्वेश्चंस कंप्लीट नहीं होंगे। तो हमारे लेक्चर्स तो कंटिन्यू आ रहे हैं, लेकिन आपके लाइक्स और व्यूज़ मुझे कुछ कम दिख रहे हैं। इसका मतलब ये ऐसा मुझे लग रहा है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि हिस्ट्री की क्लासेस जो हैं वो आपको पसंद नहीं आ रही। तो ये नहीं होना चाहिए। आपके लगातार जो कमेंट्स हैं वो आते रहने चाहिए। आप पढ़ते हैं तो आप जो हमें टेलीग्राम पे या व्हाट्सएप पे या फेसबुक पे कमेंट करते हैं वो आप हमें वीडियो पे ही कमेंट कर सकते हैं। आइए शुरू करते हैं। हमारा अठारह सौ सत्तावन का जो दूसरा है, इसमें देखते हैं क्या हमें पढ़ना है। हम जानेंगे विद्रोह का प्रारंभ कैसे होता है, तात्कालिक कारण क्या है, किस प्रकार से एक सैनिक विद्रोह की स्थितियां एक भारत में राष्ट्रीय विद्रोह की स्थिति को पैदा कर देती हैं। अलग-अलग शहरों में देखेंगे कि नेतृत्वकर्ता कौन है, क्या प्रमुख वजह हो सकती है जहां से हमारे सवाल बनते हैं, उनसे संबंधित कुछ बातें हैं जिनको हम लोग पढ़ेंगे। इसके बाद इस विद्रोह के बाद उस विद्रोह के परिणाम क्या होते हैं, क्या परिवर्तन आते हैं, इनको भी हम लोग समझेंगे। तो आराम से पढ़िए, पूरा वीडियो देखिए, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बहुत अच्छे से हम लोग पढ़ेंगे और आपको समझ में आएगा। तो आइए शुरू करते हैं बिना देर किए हुए। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, जैसे कि मैंने आपको कल कई कारणों में बताया, कई राजनीतिक कारण, आर्थिक, सामाजिक, धार्मिक, सैनिक, बहुत सारे कारण थे जिनकी वजह से एक राष्ट्र में एक प्रकार का गुस्सा अंग्रेज़ों के प्रति तो था ही। तात्कालिक कारण होता यह है कि जनवरी अठारह सौ सत्तावन में एक अफवाह फैलती है कि जो न्यू एनफील्ड राइफल आई है <clears throat> उस राइफल के कारतूस में गाय और सुअर की चर्बी लगी हुई है। तो ऐसे में उस जो कारतूस लगता था उसे दांत से काट के खोलना पड़ता था, तब उसको लगाना पड़ता था। तो लोगों को ये लगा कि ये हमारे धर्म को भ्रष्ट करने के लिए ऐसा किया जा रहा है, तो ये अफवाह फैलती है। इस अफवाह की वजह से दमदम, बहरामपुर, इन सब इन जो क्षेत्रों में सैनिकों की जो टुकड़ियाँ थीं, ये सब उस कारतूस का प्रयोग करने से मना कर देती हैं। तो एक प्रकार की विद्रोह की स्थिति यहाँ उत्पन्न होती है। इस विद्रोह का जो आउटब्रेक है वो होता है 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन का, जब <clears throat> बैरकपुर की चौंतीसवीं चौंतीसवीं रेजिमेंट में सैनिक मंगल पांडे अपने लेफ्टिनेंट बाग की और ह्यूरसन की हत्या कर देते हैं और इस बात से साफ इनकार कर देते हैं कि वो इसका उपयोग नहीं करेंगे और वो विद्रोह कर देते हैं। तो जो आपकी स्टार्टिंग डेट है वो कौन सी हो गई, 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन। होता यह है कि इसके लिए इनको फांसी दे दी जाती है।
आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे को फांसी दे दी जाती है। तो तात्कालिक कारण आपने देखा कि एक अफवाह, इसको बाद में पूछताछ के बाद ये पाया गया कि वास्तविकता में ये सत्य ही था। तो अफवाह मानना उचित नहीं, जो बात फैली वो सही थी, उसे बाद में सत्य पाया गया। 29 मार्च को इसका आउटब्रेक होता है, मारे कौन जाते हैं? लेफ्टिनेंट बाग और ह्यूडसन। और फांसी 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे को फांसी दे दी जाती है। होता क्या है कि इस स्थिति के बाद मेरठ की पूरी छावनी में सैनिकों का विद्रोह उमड़ जाता है। 10 मई की डेट को वहाँ पर विद्रोह होता है। 11 मई को वो कूच करते हैं दिल्ली के लिए, 11 मई पहुँचते हैं और 12 मई अठारह सौ सत्तावन को दिल्ली पर अधिकार कर लेते हैं। कौन? जो मेरठ में वहाँ पर नियुक्त थे सिपाही, वो सभी दिल्ली की ओर कूच करते हैं। 10 मई को यहाँ पर विद्रोह की स्थिति होती है तो यहाँ से कूच करते हैं, वो दिल्ली जाते हैं। दिल्ली ग्यारह मई को पहुँचते हैं, 12 मई को वो दिल्ली पर अधिकार कर लेते हैं। और वहाँ पर उस समय जो सम्राट होते हैं, मैंने आपको पढ़ाया है उत्तर मुगल काल में कि जो बहादुर शाह द्वितीय होते हैं, bahadur shah zafar, उनको वो अपना सेनापति यानी कि अपना सम्राट घोषित करते हैं कि हमारे स्वाधीनता संग्राम के जो सम्राट होंगे वो आप ही होंगे, उसको वो मान्य कर देते हैं और इनके नायक बन जाते हैं bahadur shah zafar, बहादुर शाह द्वितीय, और यही अंतिम मुगल सम्राट हैं। तो क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि जो हमारा स्वतंत्रता संग्राम था उसके सम्राट कौन थे, उसके नायक कौन थे? तो मेन जो प्रमुख थे bahadur shah zafar थे, बहादुर शाह द्वितीय। लेकिन क्योंकि ये वृद्ध हो गए थे बहुत, तो ये युद्ध का नेतृत्व तो नहीं कर सकते थे। ये पॉलिसीज़ में तो कर सकते थे, निर्णय तो ले सकते थे, लेकिन युद्ध के लिए होता यह है कि bareilly से आते हैं बख्त खां और उसका नेतृत्व ये संभालते हैं। तो बख्त खां ने इसका नेतृत्व संभाला और दिल्ली को अपने कब्जे में ले लिया। लेकिन होता यह है कि जो हडसन की फौज आती है वो 20 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को दिल्ली पर फिर से अंग्रेज़ों का अधिकार हो जाता है। इसमें होता यह है कि अंग्रेज़ों का एक सेनापति मारा जाता है, उनका नाम होता है जॉन निकोलसन। तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि अठारह सौ सत्तावन के संग्राम में कौन-कौन से ऐसे सेनानायक हैं जिनकी मृत्यु होती है, क्योंकि ये विद्रोह असफल हुआ था तो इसमें अंग्रेज़ों की कितनी क्षति हुई है इस बात का आकलन होना आवश्यक है। तो ये हम अभी आपको आगे बताते चलेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि इनकी मृत्यु हुई और कहाँ पर हुई। तो जॉन निकोलसन की मृत्यु हो जाती है, इसके बाद आते हैं हडसन, और हडसन क्या करते हैं कि वो दिल्ली पर फिर से अधिकार करके bahadur shah zafar को गिरफ्तार कर देते हैं, बाद में इन्हें Rangoon भेज दिया जाता है जहाँ पर इनकी मृत्यु हो जाती है और यहीं पर मुगल सत्ता समाप्त हो जाती है। तो अठारह सौ सत्तावन का आउटब्रेक अगर आप देखें तो दिल्ली में इस तरीके से मेरठ से शुरू होकर दिल्ली तक का घटनाक्रम ये मिलता है।
अब जून अठारह सौ सत्तावन में ही लगभग सारे जगहों पर, छोटी-छोटी जगहों पर विद्रोह फैलता है। होता यह है कि लखनऊ में Begum Hazrat Mahal, दरअसल यहाँ पर विद्रोह की स्थितियाँ उत्पन्न होती हैं, कमान आती है बेगम, Begum Hazrat Mahal. इन्होंने क्या किया, अपने जो पुत्र थे बिरजिस कादिर, उनको नवाब घोषित किया और युद्ध की कमान संभाल ली। होता यह है कि इन्होंने बहुत बहादुरी से लड़ाई लड़ी। इसमें हेनरी लॉरेंस की मृत्यु हो जाती है, जो कि वहाँ के उस समय कमिश्नर थे। तो हेनरी लॉरेंस की मृत्यु हो जाती है, किंतु लेकिन बाद में कैंपबेल अपनी फौज लेके आते हैं और दिल लखनऊ पर अपना कब्जा कर लेते हैं। सवाल क्या बनता है, कौन से सेनानायक की मृत्यु होती है? तो जॉन निकोलसन दिल्ली में, हेनरी लॉरेंस लखनऊ में। अभी आप आगे देखेंगे व्हीलर की मृत्यु Kanpur में होती है। तो ये आपको तीन नाम याद रखने हैं, कौन-कौन से जिनकी मृत्यु हो जाती है, जॉन निकोलसन, हेनरी लॉरेंस और व्हीलर। ये दिल्ली में, ये लखनऊ में, ये Kanpur में। ठीक है, दो क्वेश्चन क्लियर हो गए। लखनऊ से स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किसने किया? तो Begum Hazrat Mahal ने। ठीक है, उनके विद्रोह को दबाया किस सेना नायक ने? तो कैंपबेल ने। और आउटब्रेक कब होता है? तो एग्जैक्टली अगर डेट हो तो 4 जून अठारह सौ सत्तावन, अदरवाइज आप याद रखें सब जून अठारह सौ सत्तावन के ही घटनाएं हैं। तो Begum Hazrat Mahal के नेतृत्व में लखनऊ में स्वतंत्रता संग्राम का प्रारंभ होता है, लेकिन होता यह कि पराजित हो जाते हैं, हेनरी लॉरेंस की मृत्यु जरूर होती है, लेकिन कैंपबेल द्वारा इस विद्रोह को दबा दिया जाता है। Kanpur में होता यह है कि nana sahib और tantia tope, ये दो नाम बहुत प्रमुख हैं, इनसे भी सवाल पूछे जाते हैं। nana sahib हैं कौन? अभी आपको मैंने मराठा प्रशासन के तीन वीडियो पढ़ाए हैं, उसके आप अंत में देखें तो जो मराठा साम्राज्य के अंतिम शासक होते हैं बाजीराव द्वितीय, इनका नाम मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया है, किस प्रकार से इनके अंतर्गत क्या घटनाएं आती हैं, किस प्रकार से पसीन की संधि ये करते हैं और मराठों की स्वतंत्रता अंग्रेजों को दे देते हैं। तो बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्र जो हैं वो कौन होते हैं? nana sahib. इनका रियल नाम था धोंडो पंत, धोंडू पंत। तो इनसे भी सवाल पूछा गया है कि जो nana sahib थे इनका रियल नेम क्या था? तो धोंडो पंत। जिसके दत्तक पुत्र थे? तो बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्र थे। इसके साथ ही इनके एक सेना नायक थे tantia tope, इनका नाम था आत्माराम पांडुरंग, आत्माराम पांडुरंग। तो होता क्या है कि nana sahib के नेतृत्व में यहाँ पर क्रांति होती है और इसमें वो बड़ी ही वीरता के साथ लड़ाई लड़ते हैं, काफ़ी कई बार युद्ध होता है। इसमें व्हीलर की मृत्यु हो जाती है, कर्नल नील एक ओर से आक्रमण करते हैं तो कर्नल नील वहाँ पर पूरी तरीके से विजय नहीं प्राप्त कर पाते हैं, Gwalior की तरफ से फिर से विद्रोह हो जाता है, फिर से Kanpur पर अधिकार हो जाता है। इस घटनाक्रम में आप देखेंगे फिर से लास्ट में कैंपबेल आते हैं तो कैंपबेल इस पर विजय प्राप्त करते हैं। दोस्तों मैं आपको अगर पूरी कहानी वो सुनाऊँ तो वीडियो भी लंबा होगा और आप में आपके जो एग्जाम में क्वेश्चन आने हैं मैं आपको उतना ही बताऊंगा।
तो मैं आपको थोड़ा कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ कि लखनऊ के बाद Kanpur में कौन आता है, तो वो nana sahib आते हैं। बाद में इनका जो सेनानायक थे tantia tope, वो भी इसमें संघर्ष करते हैं बहुत बहादुरी के साथ। इसमें व्हीलर की मृत्यु होती है और कर्नल नील और कैंपबेल मिल करके विजय पाते हैं। लेकिन आपसे अगर फाइनली पूछा जाए कि Kanpur में विद्रोह को दबाने वाला सेनानायक कौन सा था ब्रिटिश, तो कैंपबेल। अब आप देखें कैंपबेल कहाँ कहाँ हो गए, तो लखनऊ में हो गए, Kanpur में, ठीक है। दिल्ली में कौन है, तो हडसन, ये याद रहे। दिल्ली में कौन था, हडसन, और लखनऊ में और Kanpur में कैंपबेल, याद हो गया। तो आपको ये सारे क्वेश्चंस को ध्यान भी रखना है। आगे आइए देखते हैं झांसी। झांसी में रानी लक्ष्मीबाई जो हैं ये अपने दत्तक पुत्र को अपनी गद्दी सौंपना चाहती हैं, लेकिन होता क्या है कि क्योंकि उस समय जो हड़प नीति थी, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स की जो नीति थी, उसके तहत ये था कि अगर किसी राजा की अपनी संतान नहीं है तो जो गोद ली गई संतान है वो उत्तराधिकारी नहीं होगा। उसके तहत होता ये है कि इनके दत्तक पुत्र को गोद लेने से, मतलब उनके साम्राज्य, उनका उत्तराधिकारी मानने से मना कर दिया जाता है। तो इनके साम्राज्य पर आक्रमण होता है अंग्रेजों का। करते कौन है, यूरोज। तो होता यह है कि रानी लक्ष्मीबाई इसका बहुत विरोध करती हैं और वो लड़ाई लड़ती हैं, वो पराजित होती हैं, फिर आगे भाग करके हो जाती हैं Gwalior. वहाँ पर वो विजय पाकर Gwalior के किले पर अधिकार कर लेती हैं। लेकिन होता यह है कि वहाँ पर अंग्रेज़ों की दूसरी सेना भी पहुँच जाती है और वहाँ पर ये परास्त होती हैं और इनकी मृत्यु हो जाती है। तो बहुत ही बहादुरी के साथ इन्होंने लड़ा अपनी लड़ाई महारानी लक्ष्मीबाई ने। तो ये गंगाधर राव की जो पत्नी थी। तो झांसी में अगर देखें तो रानी लक्ष्मीबाई का नेतृत्व था और दबाता कौन है, यूरोज। घटनाएं सब कहाँ की हैं, कब की हैं, तो जून अठारह सौ सत्तावन। तो डेट के लिए बहुत परेशान नहीं होना है। अगर एग्जैक्टली डेट पूछा जाए तो कुछ डेट हैं जो पूछी गई है, मैंने मेंशन कर दिया, आप उसको देख सकते हैं। bihar में आइए देखते हैं, तो bihar में एक क्षेत्र था jagdispur. <clears throat> jagdispur वास्तव में bihar में यही एक केंद्र था, पटना भी था। तो jagdispur में एक शासक मिलते हैं kunwar singh. तो kunwar singh बहुत बहादुरी के साथ लड़ाई लड़ते हैं। अगर आप इनका इतिहास पढ़ें तो ये कई बार अंग्रेजों को पराजित करते हैं। एक क्वेश्चन पूछा गया है कि अठारह सौ सत्तावन के संग्राम में कौन सा ऐसा शासक था, भारतीय शासक, जिसने अंग्रेजों को बार बार पराजय दी, बार बार मात दी, तो वो कौन है, kunwar singh. दूसरा, कौन सा शासक पराजित नहीं हुआ, तो वो है kunwar singh. कहाँ के हैं, jagdispur, bihar. होता यह है कि लगातार तीन से चार युद्धों में अंग्रेजों को पराजित करते हैं और बाद में इनकी अपनी मृत्यु से ये घायल हो जाते हैं, बाद में अपनी मृत्यु इनकी होती है, तो ये युद्ध में नहीं मारे जाते। उसके बाद इनके भाई आते हैं अमर सिंह, वो उसका नेतृत्व संभालते हैं, लेकिन उस विद्रोह को दबा दिया जाता है विलियम टेलर और विंसेंट आयर के द्वारा। तो इनकी संयुक्त सेना इन्हें पराजित कर देती हैं।
तो आप देखें तो लखनऊ, Kanpur, झांसी, bihar. अब लखनऊ का नेतृत्व Begum Hazrat Mahal, Kanpur का तो nana sahib, झांसी का रानी लक्ष्मीबाई, bihar का kunwar singh. तो इनको एग्जैक्टली याद कर लें क्योंकि इनसे मिलाने के भी क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं। और इनके साथ में जिन्होंने विद्रोह को दबाया है तो Campbell Campbell, Hugh Rose, William Taylor और विंसेंट आयर। आइए एक और देखते हैं, इलाहाबाद। इलाहाबाद में सीधे आप इनको नेतृत्व और वहाँ पर जिसने दबाया इन दोनों के नाम याद कर लें। तो लियाकत अली ने इलाहाबाद के जो का जो संग्राम था उसका नेतृत्व प्रदान किया, लेकिन कर्नल नील की फौज द्वारा इस विद्रोह को दबा दिया गया। तो प्रमुख रूप से आपको जो पढ़ने हैं वो कौन-कौन से? हडसन दिल्ली, कैंपबेल लखनऊ और Kanpur, ह्यूरोज झांसी, विलियम टेलर और विंसेंट आयर तो वो है bihar jagdispur, और कर्नल नील इलाहाबाद। अब कुछ एक ऐसे क्वेश्चन आते हैं जहां छोटे-छोटे स्तर पर युद्ध हुए, उन्होंने विद्रोह किया, उनकी सेनाओं को दबा दिया गया, लेकिन उतना बड़ा सैन्य अभियान नहीं था। तो जनरल को लेकर क्वेश्चन तो नहीं आते, लेकिन वहाँ के नेतृत्व के लेकर क्वेश्चन आते हैं कि उस पर्टिकुलर क्षेत्र में किसने अपना नेतृत्व प्रदान किया, किसके अंदर में वहाँ पर विद्रोह हुआ। तो एक क्रम इनका बना लेते हैं ऐसे, कौन-कौन से इसमें है क्षेत्र। तो इसमें है फैजाबाद, bareilly, असम, उड़ीसा, राजस्थान, गोरखपुर, मथुरा। आइए देखते हैं फैजाबाद में कौन करते हैं, मौलवी ahmadullah. इनका एक टेबल बना लें, टेबल के तहत याद कर लें। तो फैजाबाद ahmadullah, bareilly khan bahadur खान, bareilly खान, bareilly khan bahadur खान, असम कर्पेश्वर सिंह, मनीराम दत्ता, उड़ीसा में सुरेन शाही, उज्जवल शाही। तो इनका एक टेबल के तरीके से याद कर लें, बार बार देखेंगे, कोशिश करिए थोड़ा सा। राजस्थान जयदयाल हरदयाल, गोरखपुर में गजाधर सिंह, मथुरा में देवी सिंह। तो ये के छोटे से कुछ ऐसे पूछे जाते हैं इनको मिलाने के लिए, फैजाबाद, bareilly, असम, उड़ीसा, राजस्थान, गोरखपुर, मथुरा। तो इनको आप टेबल के फॉर्म में याद कर लें, बाकी को आप डिटेल में याद कर लें, ठीक है। तो मुझे लगता है कि आपके जो विद्रोह से मिल-, मिलाने वाले जो क्वेश्चन है मैच द फॉलोइंग, वो आपके बिल्कुल एग्जैक्टली सही हो जाएंगे। आइए देखते हैं होता क्या है। इस विद्रोह के इतने बड़े घटनाक्रम के बाद अंग्रेजी शासन की जड़ें हिल जाती हैं। ब्रिटिश पार्लियामेंट में इस बात को लेकर सवाल उठने लगते हैं, विपक्षी पार्टियां इन पर सवाल उठाने लगती हैं कि भारत में स्थितियां ठीक नहीं हैं, वहाँ की जनता विद्रोह पर उतर आई है। तो होता क्या है कि वहाँ पर बहुत जल्दी में ही एक विधेयक पारित किया जाता है। 1 नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को लॉर्ड कैनिंग उस समय होते हैं गवर्नर जनरल। आप जानते हैं कि भारत का अंतिम गवर्नर जनरल उस समय कौन होते हैं? लॉर्ड कैनिंग। और भारत के प्रथम वायसराय देखें तो कौन होते हैं? लॉर्ड कैनिंग। क्योंकि जो विद्रोह होता है, इस विद्रोह के बाद शासन में बहुत सारे परिवर्तन लाए जाते हैं। तो यहाँ से सवाल पूछा जाता है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद भारत में शासन में क्या परिवर्तन आया, किस प्रकार से उसका प्रभाव पड़ा। तो देखिए आइए जानते हैं। मिंटो पार्क इलाहाबाद में एक घोषणा पत्र पढ़ा गया लॉर्ड कैनिंग द्वारा।
ये किसका घोषणा पत्र था? विक्टोरिया का। महारानी विक्टोरिया ने एक घोषणा पत्र जारी किया। तो अठारह सौ अट्ठावन का अधिनियम आता है, आपको मैंने पढ़ाया भी है, संवैधानिक इतिहास के तीन लेक्चर अपलोडेड हैं, आप उनको डिटेल में पढ़ें तो वहाँ पर भी आपको ये सारे प्रावधान देखने को मिलेंगे। ये पॉलिटी में आपका जो उनतालीस, चालीस, इकतालीसवां लेक्चर है उसमें ये दिया हुआ है। आइए देखते हैं इसमें क्या-क्या परिवर्तन आते हैं। तो मैंने आपको कहा कि जैसे अभी लॉर्ड कैनिंग जो गवर्नर जनरल थे इनको बना दिया गया है वायसराय, यानी कि अब जो गवर्नर जनरल होगा वो वायसराय होगा। वायसराय मतलब ब्रिटिश शासक के अधीन जो पद है, ब्रिटिश शासक का एक तरीके से यहाँ पर नेतृत्व करता। शासन सम्राट के अधीन हो गया, अब कंपनी का शासन समाप्त कर दिया गया। Board of director, board of control को समाप्त कर दिया गया। इसकी जगह पे अब कार्य कौन करेगा? तो एक पंद्रह सदस्यीय भारत परिषद की स्थापना कर दी गई और एक राज्य सचिव की नियुक्ति कर दी गई ब्रिटिश पार्लियामेंट में, जो भारत से संबंधित मामलों को देखेगा। और जो सेना थी उसमें सबसे बड़ा बदलाव किया गया। दरअसल पहले भारतीय और यूरोपीय सैनिकों का जो सेना में अनुपात था वो पाँच अनुपात एक था, उसको घटा करके दो अनुपात एक कर दिया गया। इससे होगा ये कि जो उनकी सेना में भारतीयों की संख्या थी वो अगर कम रहेंगे तो विद्रोह की स्थिति सेना में नहीं होगी। तो आप देखें विद्रोह में बहुत सारे परिवर्तन लाए जाते हैं, यहीं से हमारे एग्जाम क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दोस्तों अगर हम चाहें तो आपसे बहुत सारी बातें करके आपका वीडियो लंबा कर सकते हैं, लेकिन हमारी कोशिश होती है कि हम आपसे उतनी ही बात करें जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि डेली हमारे क्लासेस अपलोड हो रहे हैं और आपको उसकी नोटिफिकेशन मिलने के लिए आपको उसका ब्लैक बेल जो है वो क्लिक करना होगा, तभी आपको टाइम टू टाइम वो मिल पाएगा। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में। हम देखेंगे भारत में और, और कौन से विद्रोह हैं, जनजाति विद्रोह और किसान आंदोलन कौन-कौन से हुए हैं, उनको हम लोग पढ़ेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक पढ़ाई करते रहिए। Good bye. इसका एक स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए।